थो इस पर में स्टार्ट करें आँ चाप्टर नमगा 14 जूसका नाम क्या है सेमे कंडॉक्टर डिवाईसे एडिजिटीर्टल सर्कीट्ट तो सेमिकंडॉक्टर क्या होते हैं तो तो Авगे कि फिर्टिंट्र फ्रावा क्लिक्स दीन है कि कि अब अब ले श्वें पदा चला उसी से अपने काफी कुछ कर रहा अब सबसके से वह तो जब पुरेंवकंद ब्सक्राइब कर सबस्कें खोड़ते हैं इलेक्ट्रोनिक्स फिर से अगर अपन इलेक्ट्रोन का प्लो करवाते हैं और उनसे जो डिवासिस बनते हैं उसी को पन क्या बोलते हैं इलेक्ट्रोनिक्स ब्रांच तो इसका इंट्रोड़क्शन क्या हो जाएगा की the discovery of an electron was a landmark in physics बिल्कुल सही बात है कि इलेक्ट्रोन से ही सब चल रहे हैं कि आप दो मिंट के लिए देखो कि पूरी पूरी-पूरी electricity magnetism सब कुछ जितना भी अपन पढ़ते हैं सब कुछ किससे शुरू होता है इलेक्ट्रोन से क्योंकि इलेक्ट्रोन था तभी तो सारे चीज़ें हुई इसका मतलब जो इलेक्ट्रोन ही था जो स्वाद फिजिक्स के अंदर में लिए जिसके अंदर अपनी मर्जी के अकोडिंग करवा सकते हैं उसको क्या बोलते हैं और यही क्या होते हैं लेक्ट्रॉन लगाती एक तरफ क्या नोड है ज्यादा तर्म यह होते थे टू तो उनका अपन क्या करते थे कि वैक्यूम ट्यूब के अंदर इलेक्ट्रोन जो होते थे वो कैसे अपन को मिलते थे कि कैथोर्ड को हीट कर दिया जाता था जिससे उससे क्या इलेक्ट्रोन निकलते थे वो electron को absorb करता था कौन? kernel जिससे और वो जो कितने electron निकलेंगे जितना वो गरम होगा cathod, और कितना heat होगा वो जितना आपने potential difference रखते हैं तो यह सब उसके उपर उसके उपर potential difference जो होता वो regulate करता था किसके? electron के flow को अब electron के flow को regulate कर दिया Mutlaff Musicovic हो गया उसको ऑपन क्या उभता है वेक्यूम त्यूब जो है क्या है इलक्ट्रो निगवाइज है क्योंकि आपने एलेक्ट्रोन के फ्लो को क्या कर दिया पैंट्रोल और क्या होता है कि ए वेक्यूम इस नैसेशेयां आफ़। पात है कि जो बक्यूम में हो नैसेसरी हो और उनकी जो पावर कंजूम होती हो भी बहुत जादा होती है क्योंकि इलक्ट्रों कैथोर से बाहर कब निकलते हैं जब वह हीट होता है और वहीट पकप होता है जब इसके बाद में जो बहुत बड़ी चीज वह हो क्या है सॉलिड इस्टेट इलेक्ट्रों कर सकते हो और डारेक्शन भी वैक्यूम तुम में उली कितने इलेक्ट्रों निकलेंगे वो कंट्रोल होता था डारेक्शन तो एक ही रहती थी तो लेकिन यहां पर क्या है कि नंबर भी कंट्रोल हो सकता है और डारेक्शन भी कंट्रोल हो सकती है ठीक है सेमिकंड़क्टर क्या होते हैं बेसिक में होते हैं जो आज अपन सब जगे काम में लेते हैं ठीक है जैसे अपन आप एपिलगाइड वोल्टेज भी आता जाद है यहाँ पे गांग हो जाता है P कैसे होता है यह समझर आगे पढ़ेंगे तो यह सूज ने कि रिक्वाइमेंट न ही की सारी चीज ठीक है यह थोड़ा सापको दिया रखना है तो chemical composition के अपर यह जो classification अपन कर रहे हैं इसमें कौन-कौन से होते हैं दो होते हैं एक क्या होता है elemental semiconductor एक क्या होता है compound semiconductor elemental semiconductor अभी अपने को पढ़ने की requirement है जो की basic क्या है कौन-कों से एक्जांपल एक सिलीकन और जर्मेनिया वैसा है यह जी यह होते हैं elemental semiconductor फिर अपन जो बनाते हैं वो क्या होते हैं compound semiconductor इसके अंदर दो तरह के आते हैं इन और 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 यह उनके examples के नाम जो कि त्यांद रखने तीके next अब यह तो बात होती है कि इसके ऊपर chemical composition के ऊपर अब बात करें हैं अपने उनका source and nature of charge carrier source और nature of charge carrier के ऊपर कितने टाइप के होते हैं तो दो टाइप के होते हैं एक क्या होता है intrinsic semiconductor क्या होता है कि pure semiconductor मतलब वह जो उसके अंदर जो element आप जैसे अगर मैं बात करूं कोई एक element तो पूरे metal पूरे substance जितना वह आप substance ले रहे हो पूरे के अंदर वही metal उसके अंदर अधर कोई atom नहीं है अधर कोई atom की impurity नहीं है वह बिल्कुल तो प्योर है प्योर होने का मतलब क्या है कि उसके अंदर किसी अधर atom की impurity नहीं है इसको पन क्या बोल देते प्योर तो दा प्योर से हमें कंड़क्टा impurity less than one part in 10 to power 10 मतलब 10 to power 10 atom एक ही substance के हैं प्योर्टी बहुत कम एप्रों नेगली जीवल होती है प्योर्टी बहुत जादा तो दे प्रेजंस ओफ मोबेल चार्ज केरियर चार्ज को केरिक करने वाले कोन उते हैं दो होते हैं एक तो होता है electron एक होता है hole अब question क्या आता है यहाँ पर कि तुमने जो है पहली बार एक word सुना यहाँ पर क्या hole क्या होता है तो hole का मतलब क्या होता है वह सुनो एक कोई भी latest मालो उसके अंदर एक bond में electron है अगर मालो उस electron को energy मिल जाती और वो electron बाहर चला जाता है तो उसकी जगे क्या हो जाती है खाली हो जाती हैए वेकेंट हो जाती है और वा जो वेकेंट जगेंट होती है अब electron था वहाँ पे अब जब electron चला गया तो उस खाली पर चार्ज की आ जाएगा positive तो वो जो positive and charge वेकेंट प्लेस होता है उस इक होपन क्या बोलते हैं, hole, ठीक है, basic introduction नी sufficient है, आगे अपन फिर पढ़ेंगे, next, तो ये दू बात होती है, इसकी, तो क्या होते हैं, intrinsic semiconductor, जिनकी purity बहुत जादा होती है, ठीक है, और इसमें क्या होता है, कि holes are essentially in and the electron vacancies with an effective positive charge, in an intrinsic semiconductor, number density of the electron is equal to number density of hole, इसका क्या मतलब है कि intrinsic semiconductor पहली चीज़ क्या होता है, प्योर होता है, ये धियान रखना है, उसमें कोई भी मिलावाट नहीं, अधर element की दूसरी चीज़ क्या धियान रखनी है कि इसमें जितने number of electron होते हैं, उतने number of hole होते हैं, कैसे अभी अपन आगे बात करेंगे, लेकिन होता ही है, ये भी सुनना है आपको बस, जब तक lecture खताम होगा, तब तक सारी ही चीज़े clear हो जाएगी, continue, extrinsic conductor, extrinsic semiconductor क्या होते हैं, वो जिनमें अब अब obviously बात यादे को नाम से पता चल रहा है, पहले क्या था intrinsic मतलब वो बिल्कुल क्या था pure, तो यहाँ पर क्या होगा, impure, मतलब इसमें अपन क्या करते हैं, एड करते हैं, अधर element को, एड करने को ही क्या बोलते हैं, डॉपिंग करना बोलते हैं, तो the semiconductor obtaining by adding and doping the pure semiconductor, pure semiconductor के अंदर आपन तोड़ी से अपन क्या कर दे, editing कर दे, तो उससे जो बनता है, उसको क्या बोलते है, extrinsic semiconductor, तो अब उससे होता क्या है, कि वो जो आने वाला, जिसको अपन मिला रहे हैं, जो जिसकी अपन डॉपिंग कर रहे हैं, उसकी जो valence है, वो क्या है, अपना जो अभी host, अभी जो main item है, उससे क्या different है, मालों, silicon के अंदर अगर आप कुछ और element मिला रहे हो, तो उसकी जो आगे वाले की valence होगी, वो क्या होगी, अपने से different होगी, तो इससे ये ऐसा करते हैं, क्योंकि इससे होता क्या है, क्योंकि जो electrical conductivity होती है, वो क्या हो ज होती है, जो आपने दूसरा item मिलाया उसके वज़े से, क्योंकि pure क्या होते है, निकि उनकी conductivity कम होती है, क्यों मैं अभी बताँ हूँगा, तो उनकी conductivity कम होती है, तो उनकी conductivity कुछ आदा करने के लिए, उसमें क्या अगर आपने doping मिलाई, मतलब other items को मिलाया, और उसी को, और देखो, दो तरह के हो गए, पहला क्या हो गया, intrinsic जो बिल्कुल pure है, और दूसरा क्या होता है, extrinsic जिसमें दूसरों की भी doping है, बस इदो टाइप के अपने क्या होते हैं, semi-conductive, क्यों करते हैं, ताकि conductivity बहुत बढ़ जाती है, next, अब bond model क्या है, valence bond model for the intrinsic semiconductor, अब दो अपन बात करें, जैसे silicon, germanium, कुछ भी तुम ले लो, तो अब इन दोनों में क्या होते हैं, four valence electron कितने होते हैं, silicon and germanium के अंदर, four valence electron होते हैं, अब उसका अगर अपन diagram देखे, तो वो क्या दिखेगा, उस टाइप का दिखेगा, तो होता क्या है, कि डंग से देखना, जैसे यहा करता है, कि चार्ट जो electron बच रहे हैं, वो पड़ोसी से share कर लिता है, आरा समझ में, तो यहां पर देखो, यह जो pair बने वे, यह bond कैसे बने वे, कि इन दोनों ने अपना ये और ये atom जो है, दोनों में काम आ रहा है, ठीक है, अब यह वाला bond देखो, यह वाला जो bond, इसमें ये electron और ये electron ही दोनों में काम आ रहा है, इसका मतलब क्या है, कि ये क्या करते है, आपस में अपने electrons को क्या कर देते हैं, share और क्या कर लेते हैं, covalent bond बनाते हैं, तो ये किसकी बात हो रही है, intrinsic semiconductor की, intrinsic semiconductor मतलब यहां पर कोई भी doping ये मिलावट नहीं है, ये बात हुई थी इ extrinsic semiconductor, नहीं, पहले एक बार इसके अंदर एक और चीद देखो, अब अगर क्या होता है, कि अगर मैं इसका temperature increase करता हूं, intrinsic की ही बात कर रहा हूं, इसमें सब मिले में हैं, ठीके, कोई भी इसमें, जो है आपस की ही 4-4 मिले में हैं, electron बाहर से कोई भी other element नहीं है, अब इसके अगर क्या होता है, कि जैसे ही मैं क्या करता हूं, उसको heat देता हूं, किसको? intrinsic semiconductor को, तो electron को क्या मिल जाती? energy, और electron क्या होता है, कि बाहर चला जाता है, और जैसे electron बाहर गया, तो यह diagram देखो एक बाहर अंग से, electron जो है, यहाँ जो electron था, वो बाहर चला गया, इसका मतलब क् खाली, और वो जो जगे खाली होगे, उसको मैंने भी थोयदे पहले बताया था कि क्या होगी, वो electron की वेकेंसी और जिसी को पन क्या बोलते है, होल वहाँ बन गया, आया समयच में, मतलब अगर किसी conductor या कोई ऐसे semiconductor बोल दो, उसके अंदर जो electron है, पैर के अंदर, अगर उन तो यह तो बात होती है किसकी, intrinsic semiconductor की, अभी यहाँ पर एक important बात क्या है, कि जितने electron, बहुत रंग से सुनना conclusion निकल रहा है, जितने electron यहाँ से बहार निकलेंगे, उतनी ही तो क्या बनेंगे, होल, इसका मतलब, intrinsic semiconductor के अंदर, number of electron, क्या होते हैं, equal होते हैं, किसके equal होते हैं, number of hole के equal होते हैं, फिर से, intrinsic semiconductor के अंदर, क्या हो रहा है, आप एट देरो, electron बाहर निकल रहे हैं, bond break करके, तो जितने electron bond break करेंगे, उतनी ही क्या बनेंगे, होल, इसका मतलब, intrinsic semiconductor के अंदर, number of electron, equal होते हैं, किसके number of hole के, तो यहाँ पर देख लिकर रहा है, number of electron, equal to number of hole, अब यहा एक जगे पर कोई, एक electron उस जगे से अगर चला जाता है, फिर से, एक electron जो एक जगे से दूसरी जगे पर चला जाता है, इसका मतलब क्या है, कि वहाँ पर क्या आ गया, hole आ गया, अब कैसे इसको और detail में समझ सकते हैं, तो यहाँ पर देखो, जैसे initially क्या था, site 1 और site 2, site 2 क 2 जो है, अपने पास कितनी site है, फिर से एक बार देखो, अपने पास site है, दो से कि, हाँ, अपने पास जो site है, site 1 और site 2, मालों की site 1 पहले क्या है, vacant है, vacant मतलब खाली है, वहाँ पर क्या है, hole ले, और site 2 पर क्या? electron, तो अगर site 2 का electron, site 1 पर अगर jump कर जाता है, तो उससे होता क कि गाँ है कि जो इलेक् aussi n прाझे कांनों विखाल 2010 कों गया इलेक्ट्रोन गया लेकिन अगर कि नितुर्ब सब्सक्राइब तो से दो क्या लग्र एलेक्टरों था अगर किसी प्रोसेस की वज़े से जो एलेक्टरों से अगर साइट और साइट टू से अगर एक जूतर से ऑर रहायो इसका मतलब क्या है एक बहुत बड़ी conclusion की line बोल रहा हूँ जो last अकावाएगी कि जिस direction में electron का motion होता है उसके opposite direction में motion होता है hole का फिर से सुनना जिस direction में electron का motion होगा उसके opposite direction के इंदर motion होगा कि इसका holes का obviously बात है क्योंकि electron एक जगे से दूसरे जागे जा रहे हैं मतलब holes का रहे हैं दूसरे जगे से पहली जगे पर ठीक है तो यही क्या है conclusion चलो next doping तो doping जो अपने पढली की पर जो मिलावाट करते हैं उसको क्या बोलते हैं doping थोड़ा सा डीप में एक बर इसको यहाँ पर देख लेते हैं कि इंट्रेंस्यक के जो दावलपिंग सैमे कंदूंड़ क कम होते हैं अब इंट्रेंसिक जो चार्ज है य चार्ज का इनधर के सब्ल må U V अगर आपको काम ब्लेक्रण का कंट्रोन का करते हैं और सबसे में क्या दिक्कत होती है कि for intrinsic semiconductor N E equal to NH मतलब number of electron कि इसके equal हो जाते है number of hole के और यह बहुत बढ़ी दिक्कत है क्योंकि आप किसी को भी कम जादा नहीं कर सकते हैं कि जितनी हीट दोगे जितनी electron बनेंगे उतने ही तो पीछे hold रहेंगे यह क्या होती है डिक्कत हो जाती है कि इसमें number of electron किसके equal होते है number of hole के तो usefulness तो होती है ऐसा नहीं useful डियर्स नहीं है semiconductor है पहले इसा काम सलता था लेकिन usefulness नहीं होती है कम ही काफी GUY हो Skills WA क्या होते है limit हो जाते है तो इसलिए पिर अपन क्या करते है उनकी doping करते हैं तो doping कीसे करते हैं उनकी doping की conditions क्या है एक बार doping क्या होती है एड करना हो तो लिखर की definition की इड प्रोसेस ऑफ डेलिबरेट एडिशन ऑफ डिजारेबल इंपुरिटी टुए प्योर सेमिकंडुक्टर मतलब अपन जान मुझ कि अपनी मर्जी से कुछ एड करना चाहरे है लेकिन अब इसकी requirement है क्या requirement है पहली क्या requirement है कि तो semi-conductor material should be a very high priority मतलब तो semi-conductor material है उसके priority क्या होने चाहिए बहुत ज़्यादा दोसरी क्या है the atom should be nearly replace the semiconductor atom मतलब जिस atom को आप डाल रहे हो तो वो जिसकी जगे पे उसको रखना चाहरा हूँ वो उसको क्या कर देना चाहिए replace कर देना चाहिए next the size of the dopant atom should be almost the same of the size of the semiconductor atom obviously बात है अगर आपको किसी चीज को replace करवाना है तो उसकी जो size जिस size का आप लेकर आ रहे हो वहाँ पर जो already atom ता उसकी साइज की क्या होना चाहिए तभी तो वहाँ पर fit होगा आ रहा है समय मतलब कोई भी चीज मालों को uniformity है तो उसमें अगर आप बढ़ी है चोटी साइज की चीज वहाँ पर fit करना चाहते हो तो fit नहीं होगी बस यह कहने का मतलब है मतलब 10 लाग के अंदर एक ही एक्स्ट्रा एटम होना चाहिए यह इसकी कितने डाप की अब यह आपने सिलिकन और जर्मिनियम की अगर डॉपिंग की बात करो तो यह किसमा आते है फोर्थ गूप में आते है तो इसके अंदर अपन जो डॉपिंग कर सकते है वो किसकी कर सकत सकते हैं यह सकते हैं यह तो अब यह तो आप किया करो गारो यह पिर 20 में अब ही फॉर्थ में तो उब लिवात माख्याइक ज्यादा और एक कम और अव्य पार्वाईर्न की दिशू होनंकि तो पैन्टावीलेंट कोर यह हो जाते हैं आसी इनकी जब डॉपिंग करते हैं सिलिकन जर्मिनियम में तो भी बन जाते हैं मेधर क्या होता है दोपिंग करने के वही मौलटरिस्वेट में उनको मिलाओ या फिर उसको एक ऐसे एनवार्मेट में हीट करो जिसके आज पास क्या हो एयर के इंदर वो अल्रीड डॉपन्ट्टो जिनको आपको उनको मिलाना हुग नेक्स्ट क्या आता है, Valence Mode Models of Extrinsic Semiconeductors अब Valence Mode Model का मतलब क्या है, आप थाप्पिंग करी अब डॉपिंग करी, डॉपिंग करी मतलब वो जो ex- tendency, पहले क्या था PURE प्यॉपिंग को आपने क्या बोला, intrinsic, अब आपने क्या करी अगर आप पेंटाविलेंट को मिलाते हो तो पेंटाविलेंट में क्या होता है वेकेंशिस कितनी होती है पांच वेकेंशिस होती है मतलब क्या है कि पांच इलेक्ट्रोन होते हैं वैलेंस के अंदर अब पांच इलेक्ट्रोन है और अपने germanium के अंदर bond कितने बन रहे हैं चार bond बन रहे हैं और आप जिसको मिला रहे हो उसके पास electron कितने हैं पांच electron है तो चार तो settle हो जाएंगे लेकिन जो एक बचा जो एक बचा वो तो क्या हो गया अब ऐसे एक germanium थोड़ी है मालो germanium के अंदर कर मिला रहे हो या silicon के अंदर मिला रहे हो तो एक silicon germanium थोड़ी बहुत सारे millions of atoms होते हैं और ज्यादा आपन बोल सकते हैं तो सब के अंदर एक एक electron extra होगा तो सोचो total extra electrons कितने हो जाएंगे आ रहा है समय में फिर से अगर अपन pentavalent की क्या कर देते हैं doping तो pentavalent क्या होता है जिसमें five extra electrons होते है valence electron होते है अपने को कितने चीए pair बनाने के लिए charge ही है ठीक है अभी अपने देगा charge ही है तो एक जो बज़ा वो क्या हो गया extra और ऐसी सारे मिलंगवा तो extra electron कितने हो जाएंगे बहुत ज्यादा इसका मतलब number of electron ज्यादा होगी मतलब उसका overall concentration ज्यादा किसकी होगी majority charge के रिए majority किसकी हो जाएगी वहाँ पे electrons कि electrons की majority है तो electron मतलब क्या negative charge तो इसलिए इन conductor को अपन क्या बोलते है end type semiconductor तो end type semiconductor क्या होते है जिसमें अपन वो extrinsic semiconductor जिसके अंदर fifth group के element को मिलाते है और जिसमें number of electron क्या होते है ज्यादा इसका opposite कर लो अगर मैं third group के element को मिला हूँ तो उसके अंदर balance electron कितने होते है तीन अपने को चाहिए कितने है चार उसमें है कितने तीन है तो एक जगे खाली रहे गई मतलब आहां पर hole create हो गया अब ऐसे ही पूरे substance के अंदर मिला होगे तो सोचो कितने सारे hole रहे जाएंगी hole मतलब क्या positive charge इसका मतलब वो semiconductor जिसके अंदर अपन क्या मिलाते है trivalent atom को मिलाते है तो अपने valence बहुत ज़्यादा हो जाते है hole बहुत ज़्यादा create हो जाते है hole मतलब क्या positive तो इसलिए उस semiconductor को अपन क्या बोहते है p-type semiconductor simple क्या याद रहतना है n type मतलब 4 को मिला रहे है 5 से electron ज़्यादा हो गया negative ज़्यादा हो गया n type n न मतलब क्या negative type उसको अपन क्या बोल देंगे P-type तो यही क्या होते है P-type और N-type आपके semiconductors यह देखो यहाँ पर diagram की form में देख लो यह क्या है P-type और एक क्या होता है N-type अब first क्या है N-type N-type के अंदर क्या होता है किसे मिलाते हैं अपन 4th को 5th से N-type मतलब तुम्हें दियान क्या रखना है बहुत simple सी बाते दियान क्या रखना है कि 4th को 5th से मिलाएंगे तो electron क्या हो जाएंगे ज़्यादा तो यहाँ देखो एक extra electron आपको दिख रहा है यह extra electron ठीक है क्योंकि इसके बास कितनी थी 5th को इसको मिलाया अपन है और इसको मिलाया 5th वैलनसी वाले इटम को तो इसका यह एक electron क्या था एक्स्ट्रा और जो एक electron एक्स्ट्रा है यह क्या करेगा यह extra है तो ज़्यादा क्या होगा electron हो गए तो ऑबिसली बात है इसको अपन क्या बोल देते हैं कि यह electron दे सकता है यह वाला जो सब्स्ट्रेंस से इसको डॉनर भी बोल सकते हैं तो इस टाइप से साली चीज तो हैंस इलेक्ट्रों सार्द मैजॉरिटी चार्ज करें होल सार्द माइनॉरिटी चार्ज करें अब ऑबिसली बात है कि अपन यहां पर क्या देते हैं हीट देते हैं तो अब जब यहां पर हीट दी जाती है जब यहां पर क्या होता हीट दी जाती है तो क्या बोल सकते हैं इसको कि मतलब सीमी कंडुक्टर की हीड़िगे तो एलक्ट्रोन निकलेंगे हैं अब अपने पने क Cabinet न अब की बात करें हैं अगर में फीट दुए था कुछ इलक्ट्रोन तो पहले ही एक्ष्ट्रा और جो बॉंड के साद जूड़े हैं वह भी बाहर निकल जाएंगे तो एक तो ने को यादा को ने तो जयादा इंदर एन्ट वंका AT 2 को कूं की कुछ पहले से एक्ष्ट्रा थे क्यों किником कूर सी अगने को इसको विपसे मिलाई तो इसको बैसे इदा थे अब अब नब्रों आ сюжet और आधि शी Cover say कि आप 25 यह होगा इसे तो शालरो इनक्राट की और सबस्माइब सब्सक्राइब करता हूँ तो जो एलेक्ट्रोन बोर्ण में है वो भी टूटूट्र के बाहर निकलेंगे तो अब इलेक्ट्रोन जो बाहर निकले उरेंसे इस्परक्ट लेकिन होल तो पहले से हिए क्या थे बने वह थे तो अब इसका मालब क्या है कि P-type semiconductor को जब heat up किया जाता है तो उसके अंदर दो charge किरार होते हैं एक तो क्या होता है hole और एक क्या होता है electron लेकिन P-type के अंदर hole तो पहले से मुझूद थे अब और ज्यादा बन गए इसका मतलम number of hole क्या हो गए जादा और number of electron क्या हो गए कम किसके अंदर P-type के अंदर दोनों बस क्या है एक दूसरे के बिलकुल opposite तो बस यही दे रखा है इस पूरे page के अपड़ नेक्स्ट क्या आता है energy band in solid के मालब solid के अंदर energy band कैसे होते हैं तो फ्रॉम बोर्ट का जो मोडल था उसमें क्या था कि विन और देर्द इलेक्ट्रों से वेरी वेल डिफाइन एनर्जी लेवल होते हैं लेकिन सबसे इंपोर्टेंट बात क्या है कि वह जो पास में ला रहा हां क्या बनाने के लिए चब अपास में लाते हैं क्रिश्टल बनाने के लिए होता है इंटर्यक्शन तो उसो विजे से क्या होता है कि the electrons of the outer shell are forced to have energies different from those in isolated atom कि अपनने जो अभी तक पढ़ा वो किसके लिए पढ़ा isolated atoms के लिए पढ़ा लेकिन जैसे ही दो electron को दो electron क्या दो atoms को पास मिलाते हैं तो उनकी जो outermost orbit के electrons होते हैं उनके जो energy level होते हैं वो जो अपनने अभी तक पड़े उससे क्या हो जाते हैं different हो जाते हैं क्योंकि इंटर-atomic forces लगते हैं और उसकी वज़े से वो different हो जाते है energy level ठीक है और वो जो हर एक energy level है वो भी split हो जाता है कि इसमें number of energy level में हर energy level split हो जाता है number of energy level में continuous bend बनता है उसको यह अपन क्या बोलते है energy bend फिर से सुनो short में होता है कि अपने जो अभी तक क्या पड़ा कि भाई एक center में क्या होता है nucleus उसके बाद में उसकी क्या होते है permissible orbit और herb orbit के अंदर एक क्या होती है energy होती यह सब क्या होता है जब isolated item होता है लेकिन practically क्या होते है कि जब practically अपनको isolated item मिलता है कि एक बार में कोई बता हो isolate तो कई नहीं होती different energy level होते है कि मतलब एक जो orbit है उसके अंदर एक fix energy होनी चीए थी वो energy ना होके उस एक ही orbit के अंदर भी energy level बन गए फिर सुनना मैंने क्या बोला electron का एक orbit कितने भी orbit है जो permissible है और उन सब के क्या है अपनी अपनी energy है लेकिन अपन क्या देखना है कि हर एक orbit के एक energy होनी चाहिए लेकिन जब actual में present में real life में अपन को जब और वगरा से मिलते हैं substances तो अपन देखते हैं कि उनके जो atoms है उनके जो orbit है उनके अंदर जो energy मिलती है वो एक fixed form में ना मनके एक continuous form में vary करती है energy और वो जो continuous form में vary करती है एक ही orbit के energy उसी को अपन क्या बोलते है energy का bend क्योंकि उसी same orbit के अंदर energy क्या करी है vary कर दी है कैसे vary कर दी है continuous vary कर दी है मतलब कम से continue जादा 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 एक ही उसके अंदर energy level क्या दी है आ रहा है समझ में तो उसको अपन क्या बोलते थे band यह फिर पट्टे तो मतलब an animusly large number of energy level closely spaced in a very small energy range constitute the energy band इसलिए मतलब बहुत जादा जो energy level हो जाते हैं बहुत कम के अपने उसे को अपन क्या बोल देते है energy band इसका जो graph और क्या है graph यह graph कहां से आया यह अपने को जानने के इतनी requirement नहीं है बस इसको समझ नहीं कि अपन को requirement है देखो बुक में बहुत कुछ दे रखा है अपने काम का वही है जो मैं बता रहा हूँ ठीक है आगया समझ में तो ज़्यादा बेटर क्या है graph में ज़्यादा ना उसके जितना बता जा रहा होता है समझ लिया जाए continue यह जो graph यह क्या बता रहा है यह spacing बता रहा है interatomic spacing interatomic spacing का मतलब क्या है कि जब दो atom बहुत दूर होते है isolated होते है तो उनकी जो energy gaps होते है वो कैसे होते है as compared to जब उनको क्या करा जाता है pass लाया जाता है तो यहाँ पे सबसे पहले देखो सबसे पहले क्या है D यह सबसे पहले क्या है D D क्या बता रहा है कि जो दो atom से वो बहुत दूर है और बहुत दूर है तो उनका अपस में को interaction नहीं है तो उनकी क्या है well defined energy level 1H to 2H to 2P6 3H to 3P2 यह क्या होता है अपनको पता है electronic configuration ले लो ठीक है तो अब होता क्या है कि जैसे जैसे उनकी यह क्या interatomic spacing अब अगर मैं right side से left side में आ रहा हूँ right to में left में आ रहा हूँ इसका मतलब मैं interatomic spacing को क्या कर रहा हूँ कम कर रहा हूँ फिर सुनना मैं कहा रहा हूँ right to left आ रहा हूँ deep abby में हूँ पर एभि में हूं राइट से अगर मैं लेफ्ट आ तो में इंटर इंटर अटमिक स्पैसिंग को या करहाँ एंटर अगर कम करें अगर कम हुँ तो देखते हैं कि उनके जो एनरजी के आउटरमोस्ट और्बिट जो हैं उनके जो एनरजी के बेंड के गये पिर वह कैसे-कैसे होते हैं देखो आप एक सी इस पेस पाई उनके बीच की डिस्टेंस कितनी हो गए सी एक्च्वल में अपन को जो मिलती है फिर से सुनना एक्च्वल में अपन को आना कहां पर अपना आइडियल को अभी अपन कहां पर दी पर तो अपन आ रहे हैं बीच में दो और पॉइंट होती है तब फरक कितना होता है एक्च्वल में मिलता है कितना है अपन को एक्च्वल में मिलता है एक एडिस्टेंस जो होता है सेपरेशन दो एटम की बीच में वह अपन को एक्च्वल में मिलता है तो अपन क्या देखते हैं कि जेसे जेसे अपन क्या करते हैं वह स्पेसिं यह बात हो बता हो रही है आपको लेकिन इसो लेटेट तो है नहीं यहां पर आईसो सो लेइड औलसाम इंटलों स्टलव डिफाइंग कैंफąd लेकिन जब उनकी स्पेस कम होती है थो यहां देखो यह energy level क्या हो रहे हैं स्प्लिट ओ रहे हैं कितने distance पे c distance पे increase भी हो रहे हैं देखो lines उपर भी जा रही हो decrease भी हो रहे है लाई नीचे भी जा रही है किससी energy level की ऐसे बेपाते आपन क्या देखते हैं कि energy के दो रीजन बंजाते हैं एक तो बंनता है नीचे नीचे वाले को बोलते हैंrika बेलेंस मेंट उपर वाले को क्या बोलते हैं कंड़क्शन बेंड सबसे इंपोर्टेंट बात है वो इंपोर्टेंट बाद जो समझने के लिए ग्राफ है क्या है कि यह पीछ में देखो एनट यह जगे क्या रहे खाली अब यह रेड़ का एरिया बस कहा तक है जितना वह है अ इदा नीचे रह सकते हैं लेकिन यहां फी गर नहीं रह सकते हैं ऑर यह उपर वाला गैप होता है इसको पर क्या बोलते हैं यह बुद्ट सब् Anda को Oiو भी दिसाइट करता है क que यह जो gap आता है पीच में उनकी actual spacing के time पे तो यह gap फिर decide करता है कि वो जो substance है वो conductor होगा, semiconductor होगा या फिर insulator होगा तो अब अपने जो काम का है अब अपन जो आगे diagram देखने वाले हैं वो कौन सा देखने वाले हैं वो सुनो मैं इसी graph का एक piece ले रहा हूँ, देखना समना मैं जो piece यहाँ पर काट रहा हूँ यह जो मैंने piece लिया, इस piece के अंदर देखो, यह जो नीचे बना, यह क्या है, valence band और यह जो उपर बना, यह क्या है, conduction band, और यह बीच में क्या आ गया, gap तो अब अपन को बस इतना सा portion requirement है, आ रहा है समझ में, अब अपन को बस इतना सा portion requirement है, ठीके, चलो, next तो एक बाइफिर से देख लो, the highest energy band filled with valence electron is called the valence band मतलब वो highest energy का band, जो के valence electron से field ने जो नीचे होता है, उसको क्या बोलतेते हैं, valence band और the lowest unfilled allowed energy band, जो lowest unfilled allowed energy band होता है, उसके बाद में, valence के बाद में, उसको अपन क्या बोलते हैं, conduction band और उनके बीच में जो gap होता है, उसको अपन क्या बोलते हैं, जहां पर कोई एनरडी का level नहीं है, मतलब energy का level नहीं है, मतलब electron जो है, वहां पर exist कर सकता है कि जहांद पर इस gap में नहीं exist कर सकता है, मतलब बीच में यह तो उसको जाना पड़ेगाided, वेलेंस बेंड में और या फिर उसको कहां जाना पड़ेगा कंड़क्शन बेंड आगया समझ में कंटिनू अब बात करते हैं कि इसकी मेटल्स की कि मेटल्स में कैसे होता है उसके बाद इंसुलेटर में कैसे होता है और सेमेकंड़क्टर में कैसे होता है metals के अंदर अपनको दो टाइप से gap मिलता है यह तो क्या होगा कि partially fill मिलेगा conduction band दो टाइप से अपनको मिलते हैं depending metal के ओपर यहाँ पर यह एक्जामबर दे रखे हैं यह तो क्या मिलेगा conduction band partially क्या मिलेगा fill मिलेगा या फिर क्या होगा कि जो conduction band और जो वैलेंस बेंड वो क्या होंगे आपस में ओवर्लेप होते हैं पर दीखेंगे यह किसके अंदर होता है होता है ये कितना होता है थ्री वोल्anh का ऑर घ्री ठ्यश्म का अब करेंद्स कि तना नहीं हो सकता क्यों कि इनगा बहुत जासकिता हैं कि यह इंसुलेटर जो होते हैं पोर कि से सette premiकंडूक्टर में क्या होता है कि यह जो फे Phase N स्पतल्ड़ कॷण तो नॉर्मध्ण होता है तब जो होता है उसमें बूंघ्रण नहीं पहुंच पाते काई एनर्ज नहीं क्यों Greeks तो अपनको कोई energy नहीं मिल पारी उनको heat energy उसके विज़े से वह का है सारे के सारे वेलेंस बेंड में बेटे में electron हो वेलेंस बेंड में बेटे में इसका मतलब क्या है कि conduction में जाएंगी तो चंड़क्शन में तो जा नहीं रहे तो इसलिए अपन क्या बोलत देंगी जीरो केल्विन के उपर वो कैसे भी हो करते हैं एस इंसुलेटर लेकिन जेनरली अगर अपन बात करें रूम टेंपरिचर की तो रूम टेंपरिचर के उपर क्या है कि कुछ electron को इतनी energy मिल जाती है कि वो का चले जाते हैं कंडक्शन बेंड में थर्मली एक्साइट होके और उनको क्या मिल जाती है एनर्जी हो जिससे वह वहां चले जाते हैं और electricity क्या करा देते हैं कंडक्शन इसका मतलब semiconductor जो होते हैं normal temperature के ऊपर क्या होते हैं हलके अपूल के semiconductor intrinsic semiconductor क्या होता है जिसमें purity होती है ठीक है कोई भी एक्स्ट्रा न तो electron हो लें आगे समझ में next नौन जीरो केल्विन की बात करें तो एक बी जो electron है वह conduction band में नहीं पहुच पाता और नहीं पहुच पाता तो कुछ नहीं होता लेकिन अपन करें तो रूम टेंपरेचर की बात करें तो रूम टेंपरेचर पर उनको इतनी एनर्जी मिल जाती है कि वह electron काहसा ले जाते हैं conduction band में और जिसे क्या हो जाती है conductivity हो जाती है पर वो में जाती है रख विवच से बात करें उसके एंड टाएप कि मतलबकन जादा इलेक्ट्रों जादा अब आप जिससे इलेक्ट्रों लाई वो कौन से कुप का था ता विपश्ट्रों के पास एनर्जी संथ यह उरत यहा ऑन इस इस ऑigner बलकि उसकी एनर्जी मतलब यह थोड़ा सा जो गैप है ना इतनी सी उसको एनर्जी चीए तो यह जीरो के एल्विन पर तो नहीं मिल पाती लेकिन नॉर्मल डूम टेम्टरचर पर यह एनर्जी मिल जाती है इस वज़े से जितने भी इलक्ट्रोन फिफ्ट ग्रुप के एटम के हैं वह सारे के सारे नॉर्मल टेम्परचर के उपर कहा होता है कि अपर कि शॉच्छ आपन क्या देखते हैं कि वह एक्रिसिटि के यह कारवादेतें नेक्स्ट अगर अपन बात करें किसकी पी टायप सेमिकंडुक्टर उसमें क्या होते है कि थरड़ ग्रूप सब आप इन जनर बात करते हैं किसकी बात करते हैं आप इंट्रेंसिक सेमिकंदक्टर थोड़ा सा क्लिपकेशन के लिए एक बार टेबल देख लो तो चीजी थोड़ी सी क्या हो जाएगी क्लियर हो जाएगी क्या है कि अंदर देखो इंट्रिकल कंडुक्टिविटी लो होती है अगर यहां पे वह होता हुण इसा कुछ भी नहीं स्थेट नहीं होते हैं ऍबूर फ्ल नहीं होते हैं नेक्टिट नहीं होते हैं नेक्ट्ट यूठ इसकी नेक्स्ट क्या है अब अपन बात कर रहे हैं एंड टाइप और पी टाइप के अंदर क्या होता है यह तो बिल्कुल बेसिक बता ही यह तो इसके अंदर इस लेक्ट्रों की डेंसिटी होती है एंड टाइप में वह काफी ज्यादा होती है किसे होल की डेंसिटी से ठीके तो इसके अंदर इस लेक्ट्र में अपने क्या क्या पढ़ा कि पहरे चीज़ तो समिक िड्र्डाodo होते क्या है फिर कितने टाइप के होते हैं कैसे अपन उसमें डोपिंग करवाते हैं क्यों करवाते हैं और वह डॉपिंग की तो बात हुई उसके बाद में अपने बात किसके गरी बेंड गेव की और वो बेंड गेव एडिटरेशिक और एक्षरेशिक में कैसे वर्प करते हैं ठीक है थैंक यू